अस्टाब लंगों फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग तो सोयल के डिंगिंग करना कितनी जरूरी है आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी और आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताने वाली हो जो आपके लिए बहुत काम आएंगी तो मेरे साथ ही रहेगा और वीडियो पहला बेनेफिट यह है कि उससे सोयल का साथ यानि स्ट्रक्चर बहतर हो जाता है और जिस सोयल की डिंग ना की जाए उसकी सोयल हाड हो जाते है तो इसका दूसरा बेनेफिट यह है कि इससे सोयल नरम होती है और रूट को ग्रोव करने में मदद मिलती है और मटि के न्दर जो माईक्रोब्स होते है उन तक हवा पहुंचती है जिसकी वज़ए से पौदा जाद अच्छा ग्रोव करता है तो इसका तीसरा बेनेफिट यह है कि इससे सोयल हो जाती है जिसकी वजह से पानी रूट्स तक असानी सब महुंच जाता है और यह इसलिव ज़रूरी है मट्टी के अंदर ज़रूरी जड़ी बूटियां लगी होती है उनको खतम किया जाए और मट्टी के अंदर जो पत्थर है उनको निकाला जाए ताके मट्टी साफ हो जाए प्रेम्स पूट्स अंदर लगी आपको यह वीडियो करें तैंड यह आप महलें प्लाइं शाइए करें और अगर तो आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइप करें चैनल को सब्सक्राइब करें तब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब करें के लिए अला आपिस